है। ओके, चलिए तो आपको क्या है, पहला क्वेश्चन कहता है कि यहाँ प्रत्येक मनुष्य किसी ना किसी के विरोध में खड़ा है और ये किसी सुरक्षित स्थान पर जो है पहुँचने के लिए प्रतिष्ठा, सम्मान और शक्ति व आराम के लिए संघर्ष कर रहा है। ये पंक्ति जो है किस पाठ का है, तो बताना ये शिक्षा का है, त्रिश का है, या प्रगति और समाज का है, या झूठन का है। तो प्यारे बच्चों बिल्कुल आप लोग को पता होना चाहिए ये जो है किस पार्ट का है, तो ये पार्ट हम लोग जानते हैं ये शिक्षा पार्ट का है, ठीक है। तो इसका जो आंसर होगा आप लोग का शिक्षा पार्ट, जो भी बच्चे बता रहे हैं ना आप लोग का आंसर बिल्कुल परफेक्ट हो जाएंगे। चलिए दूसरा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, अरेबा परेबा उदय प्रकाश की कैसी कृति है, तो फटाफट बताइए उदय प्रकाश के बारे में बताना है, तो निबंध होगा या आपका यानी कविता होगा, कहानी होगा, उपन्यास होगा। चलिए तो हम लोग जानते हैं ये जो होगा आपका यानी क्या होगा, कहानी। बिल्कुल इसका आंसर आप लोग का परफेक्ट आ रहा है, जो भी बच्चे आप लोग कहानी बता रहे हैं बिल्कुल सही आ रहा है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा देखेंगे। ये देखिए आप लोग अगर रेगुलर क्लास करते होंगे तो आपको पता होगा कि इन सभी क्वेश्चन को हम लोग जो है रेगुलर क्लास में सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो आप अगर चाहते हैं बोर्ड एग्जाम की पूरी तरह से संपूर्ण तैयारी हो तो आप इस चैनल को पहले से सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, और बेल आइकन को ऑन कर देंगे। ओके, देखिए उसने कहा था शीर्षक कहानी में किस शहर का चित्रण किया गया है, तो प्यारे बच्चों आपको बताना है, इसका फटाफट बताइए किसका कौन सा जो है शहर का चित्रण किया गया है, जल्दी बताइए। तो देखिए आप लोग का आंसर लगभग बच्चों का जो है बिल्कुल करेक्ट आ रहा है, और इसमें जो बता रहे हैं कि कहानी और क्या होगा इसका यानी अमृतसर का, ठीक है। तो देखिए जितने सारे बच्चे आप लोग अमृतसर बता रहे हैं ना, बिल्कुल इसका आंसर आप लोग का अमृतसर जो है ऑप्शन सी परफेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए चलिए देखिए आप देखिए फोर नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, चौथा नंबर क्वेश्चन कहलाता है कि काठ का सपना के रचयिता कौन है, बताइएगा। काठ के रचयिता के सपना आपको बताना है, तो यह गजानन माधव मुक्तबोध होगा, ज्ञानंदपति होगा, रघुवीर शाह या नामवर सिंह होगा। तो प्यारे बच्चों बिल्कुल आप लोगों को पता होना चाहिए काठ का सपना के रचयिता जो है ये कौन है। बिल्कुल देखिए आप लोग सभी बच्चों का जो है आंसर क्या हो जाएगा, गजानन माधव मुक्तबोध, इसका आंसर आप लोग का ए प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे। ओके चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखेंगे आपके स्क्रीन पे, जयप्रकाश नारायण का पुकार नाम क्या था, यानी जयप्रकाश नारायण का जो है पुकारते थे लोग किस नाम से पुकारते थे, ठीक है। तो ये सभी बच्चों को पता है उसका बचपन का नाम जो था यानी बाउल था, बाउल बचपन में जो है उसको बाउल नाम से पुकारते थे, ठीक है। ये तो ऑलरेडी हम लोग जो है क्लास में कर रहे हैं, एकदम गर्दा उड़ाना आप लोगों को एक एक क्वेश्चन को, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे आपके स्क्रीन पे, जैसे कि देख पा रहे होंगे सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या कहलाता है, ठीक है जी। सिक्स नंबर क्वेश्चन कहलाता है कि अर्धनारीश्वर अर्धनारीश्वर हिंदी साहित्य की कौन सी विधा है, पहला निबंध है, एकांकी है, व्यंग्य है या आपका कहानी होगा। तो देखिए डियर ये आपको बिल्कुल आप लोग को पता होना चाहिए जो होगा आपका यानी कौन सा होगा, जल्दी बताइएगा। तो इसका आंसर आप लोग का प्यारे बच्चों एकांकी जो है इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर हो जाएंगे। जो भी बच्चे आप लोग एकांकी बता रहे हैं बिल्कुल इसका आंसर आपका एकांकी परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। देखिए लड्डू, सभी लड्डू क्वेश्चन पूछे हैं क्योंकि ये सभी क्वेश्चन ऑलरेडी हम लोग पढ़ रखे हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखेंगे, किस पात्रिका के संपादन के कारण रघुवीर सहाय का नाम जो है प्रसिद्ध हुआ था। तो बताइए चार चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे दिया हुआ है, इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों ये जो होगा आपका यानी हाँ देखिए ये जो होगा साप्ताहिक हिंदुस्तान, लेकिन इसका कुछ और है, लेकिन साप्ताहिक होगा वो, लेकिन ये हिंदुस्तान या जोड़ा दिया है। तो चलिए हम लोग इसका जो है डी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे आठ नंबर क्वेश्चन, ठीक है। चलिए आठ नंबर क्वेश्चन कहलाता है कि किस किस मतलब किस कवि ने लिखा है कि खेत रहने वाले की सूची जो अप्रकाशित है। अशोक वाजपेयी ने लिखा था, नागार्जुन ने लिखा था, मुक्तबोध या आपका ज्ञानपति। तो प्यारे बच्चों इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएंगे, यानी अशोक वाजपेयी इसका आंसर आप लोग का परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखेंगे आपके स्क्रीन पे, गांव का घर शीर्षक कविता ज्ञानपति के किस शहर का जो है संग्रह का अंश है। तो देखिए गांव का घर शीर्षक कविता ज्ञानपति के किस संग्रह का अंश है, तो प्यारे बच्चों इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएंगे। चलिए तो बिल्कुल इसका आंसर आप बता रहे कि संन्यास माता, यानी बिल्कुल इसका आंसर राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। संसी आत्मा, यानी बिल्कुल इसका आंसर आपका ये जो है प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर दस देखेंगे, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आपको हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ आपका जो है आंसर यानी करेक्ट आंसर होगा ये सभी क्वेश्चन, ठीक है। चलिए राष्ट्रीय गीत में भला कौन वह भा, भारत भाग्य विधाता है, यह पंक्ति शीर्षक किस कविता का है, तो पुत्र वियोग का है, हारजीत का है, अधिनायक का या आपका जन जन का चेहरा है। तो बिल्कुल आपको पता होना चाहिए ये जो है किसका है, यानी बिल्कुल इसका आंसर आपका परफेक्ट आंसर होगा, ये जो आपका यानी अधिनायक का है और इसका आंसर आप लोग का प्यारे बच्चों सी राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखेंगे, जयप्रकाश नारायण की पत्नी का क्या नाम था, बताइएगा। देखिए जयप्रकाश नारायण की पत्नी के बारे में आपसे पूछा गया है, तो हम लोग जानते हैं इसको जो जेपी के नाम से ही पुकारते थे जयप्रकाश नारायण को, और इसका पत्नी के नाम जो, जो थे यानी प्रभावती देवी थे, ठीक है। चलिए यहाँ आपको फुल्ली एक्सप्लेनेशन क्या करेंगे, क्योंकि मैं ऑलरेडी क्लास में आप लोगों को इन सभी चीजों के बारे में बता रखा हूँ, ठीक है। तो अभी सिर्फ हम लोग को आंसर की नोट करना है। क्वेश्चन नंबर बारह देखेंगे, संपूर्ण क्रांति पाठ का ऐतिहासिक भाषण गांधी गांधी मैदान में जो है जयप्रकाश नारायण ने किस वर्ष जो है यानी दिया था। तो आप लोगों को पता है ना, सबसे बड़ा जन सैलाब बनकर उभरा था कब, यानी पांच जून उन्नीस सौ चौहत्तर को गांधी मैदान में जो है बहुत बड़ा यानी जन सैलाब बनकर के उभरा था और वहीं जो है और भाषण दिए थे। ऐतिहासिक इसका भाषण था किसका, यानी जयप्रकाश नारायण जी का। चलिए आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे तेरह नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आपके समक्ष में, रिकंस्ट्रक्शन ऑफ इंडिया पॉलिटी पुस्तक के लेखक कौन है, तो प्यारे बच्चों इसका बताना है लोकमान्य तिलक होगा, भगत सिंह होगा, महात्मा गांधी, आपका जयप्रकाश नारायण। तो प्यारे बच्चों रिकंस्ट्रक्शन ऑफ पॉलिटी पुस्तक के लेखक जो होगा आपका यानी जयप्रकाश नारायण, यानी ऑप्शन आप लोग का डी राइट आंसर हो जाएंगे। ओके, चलिए क्वेश्चन देखेंगे आपके स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखेंगे प्यारे बच्चों, क्या कहलाता है, रामधारी सिंह दिनकर के माता पिता का नाम क्या था। चलिए तो हम लोग जानते हैं रामधारी सिंह दिनकर के माता पिता का जो नाम अगर बात किया जाए इसका तो मनरूप देवी एवं रवि सिंह हो जाएगा। जो भी बच्चे आप लोग मनरूप देवी एवं रवि सिंह बता रहे हैं, बिल्कुल इसका आंसर आपका परफेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन आप लोग का ए राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखेंगे, रोज शीर्षक कहानी के नायिका कौन है। देखिए मैंने आपको क्लास में रोज ये सारे क्वेश्चन जो आप लोग को यानी करा रहे थे, ठीक है। तो आपको पता होगा रोज के लेखक कौन है, हम लोग जानते हैं अज्ञेय जी है, और इसमें जो है मुख्य पात्रा की अगर बात किया जाए तो मालती थे, ठीक है। मालती के पति पेशे से डॉक्टर थे, उसका पति का नाम क्या था, महेश्वर था, उसका पुत्र का नाम जो आपसे पूछा जाएंगे तो टीटी बताना है, ठीक है जी। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखेंगे, आगे का पूरा नाम क्या था। देखिए देखिए अज्ञेय जी जो लेखक थे इसका पूरा आपको नाम बताना है, इसका पूरा नाम जो होगा आपका यानी क्या हो जाएंगे, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं कि आगे के पूरा नाम जो थे सचिन दयानंद हरियानंद वात्सन आगे जो है, इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल प्यारे बच्चों सी राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखेंगे आपके स्क्रीन पे, भगत सिंह के पिता कितनी बार जो है जेल गए थे, बताइए। भगत सिंह के पिता जो है कितने बार जेल गए थे, इनके बारे में आपको बताना है। अनेक बार, एक बार गया था, अनेक बार, अनेक अनेक बार या आपका एकाधिका बार। तो हम लोग जानते हैं भगत सिंह के पिता जो है कितने बार जेल गए थे, अनेक बार जेल गए थे और इसका आंसर प्यारे बच्चों आप लोग का आंसर बी राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर अठारह देखेंगे आपके स्क्रीन पे, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं लहरों के राजहंस नाटक के नाटककार कौन है, तो प्यारे बच्चों बताइएगा इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएंगे। ठीक है, तो इसका आंसर आपका मोहन राकेश जो है प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे 19 नंबर क्वेश्चन, सिपाही की मां शीर्षक पाठ हिंदी साहित्य की कौन सी विधा है, तो बताइएगा एक निबंध है, एकांकी है, जीवनी है, अपने उपन्यास है। तो सिपाही की मां शीर्षक पाठ हिंदी साहित्य की कौन सी विधा है, तो फटाफट इसका आंसर बताइए। तो इसका आंसर आपको प्यारे बच्चों एकांकी जो है इसका आंसर आप लोग का ना बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखेंगे, मोहन डाकेश का जन्म किस वर्ष हुआ था, बताइएगा। चलिए बताइए इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, मोहन डाकेश का जो है जन्म यानी किस वर्ष हुआ था। चलिए तो हम लोग जानते हैं मोहन डाकेश की अगर बात किया जाए तो मोहन डाकेश का जन्म जो है प्यारे बच्चों ये आपका जो है आठ जनवरी उन्नीस सौ पच्चीस को हुआ था और इसका आंसर आप लोग का प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखेंगे, करबक जायसी किस रचना रचना से लिया गया है, तो बताइएगा ये जो है पद्मावत से लिया गया है और इसका आंसर आप लोग का प्यारे बच्चों इक्कीस का जो आंसर आप लोग का बिल्कुल सी परफेक्ट आंसर हो जाएंगे जितने सारे बच्चे बता रहे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखेंगे, जायसी किस शाखा के कवि है, जल्दी बताइए। जायसी के बारे में बताना आपको ये किस शाखा के कवि है। चलिए तो गुड, इसका आंसर आप लोग को डेफिनेटली पता होगा, जायसी जो थे यानी किसके थे, यानी प्रेम मार्गी के थे और इसका आंसर प्यारे बच्चों आप लोग का ए राइट आंसर हो जाएंगे। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखेंगे, सूरदास किस विचार मतलब भक्ति धारा के कवि थे, बताइएगा। तो हम लोग जानते हैं सूरदास जो है यानी किस भक्ति धारा के कवि थे, तो ये जो है थे यानी कृष्ण भक्ति धारा के थे और इसका आंसर आप लोग का कृष्ण भक्ति धारा जो है राइट आंसर हो जाएंगे। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखेंगे, सूरदास के पद उनकी किस पुस्तक से लिए गए हैं, बताइएगा। इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएंगे। चौबीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, सूरदास के पद उनकी किस पुस्तक से ली गई है, तो बिल्कुल आप लोगों को 24 का आंसर जो होगा प्यारे बच्चों ये सूर सागर से लिया गया है और इसका आंसर आप लोग का सूर सागर जो है राइट आंसर हो जाएंगे। ओके, चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर 25 आपके स्क्रीन पे आपके समक्ष में, तुलसीदास का मूल नाम क्या था प्यारे बच्चों बताइएगा। तुलसीदास की अगर बात किया जाए तो इसका मूल नाम जो था इसको किस नाम से पुकारा जाता था, उसको राम बोला नाम से जो है पुकारे जाते थे। ठीक है जी, तो ये 25 का आपका आंसर क्या हो जाएगा, यानी राम बोला, यानी ऑप्शन आप लोग का बिल्कुल भी परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 26 देखेंगे, तुलसीदास के पत्नी का क्या नाम था, चलिए बताइएगा। तुलसीदास की पत्नी का नाम आपको बताना है, तो देखिए इसके पत्नी के जो नाम थे यानी रत्नावली जो है तुलसीदास के पत्नी का नाम था और ये बिल्कुल आप लोग का आंसर प्यारे बच्चों राइट आंसर होगा। ठीक है जी, चलिए क्वेश्चन देखेंगे क्वेश्चन नंबर 27 आपके स्क्रीन पे, नवादास के दीक्षा गुरु कौन थे, बताइएगा। नवादास के बारे में आप लोग को बताना है, इनके दीक्षा गुरु का नाम क्या था, जल्दी बताइएगा। चलिए तो बिल्कुल हम लोग जानते हैं इसके स्वामी अग्रदास जो है इसका यानी दीक्षा गुरु थे, किसका यानी आपको पता होगा, इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल बी राइट आंसर हो जाएंगे। नवदास के दीक्षा गुरु का नाम क्या था, यानी स्वामी अग्रदास, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 28 देखेंगे प्यारे बच्चों, जैसे कि आपके स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, भक्तमाल के रचनाकार कौन है, बताइएगा। चलिए भक्तमाल के रचनाकार कौन होगा, जायसी होगा, सूरदास होगा, नवादास या आपका कबीरदास होंगे। 28 का प्यारे बच्चों तो बिल्कुल इसका आंसर आपका जो हो जाएगा यानी नवादास, यानी बिल्कुल ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएंगे। ओके, शिवाजी के पुत्र का नाम क्या था, देखिए शिवाजी के पुत्र का जो नाम जो था आपको पता है संभाजी था। क्या नाम था, संभाजी, लेकिन यहाँ आपका दिया हुआ नहीं है संभाजी, ठीक है, याद रखना है। तो इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा, बिल्कुल संभाजी होगा, लेकिन संभाजी ऑप्शन में नहीं, इसका साहूजी दे सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी देखेंगे, भूषण की कीर्ति इनमें से यानी कौन नहीं है, तो बताइए इनमें से जो है कौन जो है भूषण की कीर्ति नहीं है। शिव पावनी है, छत्रसाल दशक होगा, शिवराज भूषण होगा या राधा रस के लिए होगा। तो देखिए प्यारे बच्चों आप लोगों को पता है शिव बावनी जो है किसका यानी भूषण का है, छत्रसाल दशक ये भी है उनका यानी शिवराज भूषण भी है, लेकिन ये आपका राधा रस के लिए जो है उनका नहीं है। थर्टी नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर प्यारे बच्चों डी जो है आप लोग का राइट आंसर हो जाएंगे। ओके चलिए क्वेश्चन देखेंगे आपके स्क्रीन पे इकतीस नंबर क्वेश्चन, मालती के पति का नाम क्या था? मैंने आपको बताया था ना कि मालती के पति जो है पेशे से डॉक्टर थे, उसका पति जो क्या नाम था उसका, डॉक्टर महेश्वर नाम था। क्या नाम था उसका? डॉक्टर महेश्वर। इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। थर्टी टू देखेगा, जयशंकर प्रसाद किस वाद के कवि हैं? तो बताइएगा प्यारे बच्चों जयशंकर प्रसाद के बारे में आप लोग को पता होना चाहिए। देखिए हम लोग जानते हैं जयशंकर प्रसाद जो थे यानी ये कौन सा यानी छायावाद के थे, यानी प्रयोगवाद के थे या नकेनवाद के थे, आपका रहस्यवाद के थे। चलिए तो इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएंगे? तो इसका आंसर आप लोग का प्यारे बच्चों छायावाद जो है इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर हो जाएंगे। ओके चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखेंगे, परगीत और समाज शीर्षक निबंध किस पुस्तक से लिया गया है? तो परगीत और समाज जो है ये लिया गया है यानी किन से लिया गया है? वाद विवाद से लिया गया है। और इसका प्यारे बच्चों आप लोग का आंसर वाद विवाद जो है इसका आंसर आपका राइट आंसर हो जाएंगे। ओके जितने सारे बच्चे थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन का आपका ये जो आंसर दे रहे हैं बिल्कुल सही है। ठीक है जी, चलिए आगे देखिएगा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, झूठन शीर्षक आत्मकथा के लेखक कौन है? तो हम लोग जानते हैं झूठन के लेखक जो होगा आपका यानी कौन हो जाएगा? ओम प्रकाश वाल्मीकि जो है झूठन के लेखक है। और इसका आंसर आप लोग का प्यारे बच्चों सी जो है आप लोग का यानी राइट आंसर हो जाएंगे। ओके चलिए झूठन के जो है मतलब झूठन शीर्षक आत्मकथा के लेखक कौन है? ओम प्रकाश वाल्मीकि होगा। थर्टी फाइव देखेंगे, ओम प्रकाश वाल्मीकि के माता पिता का नाम बताइएगा। चलिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, हम लोग जानते हैं कि ओम प्रकाश के ओम प्रकाश वाल्मीकि के माता पिता का जो थे यानी क्या नाम थे? मकुंदी देवी थे, हम छोटन लाल थे। तो ये बिल्कुल इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल प्यारे बच्चों परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। ओके चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखेंगे आपके स्क्रीन पे, शिक्षा शीर्षक निबंध के निबंधकार का नाम बताइएगा। देखिए आप लोगों को पता है ना शिक्षा शीर्षक निबंध के निबंधकार का जो नाम है वो जयकृष्ण मूर्ति है। और इसका आंसर आप लोगों को प्यारे बच्चों ये जो है राइट आंसर हो जाएंगे। जयशंकर प्रसाद के नाट्य कृति निम्न से कौन है? सैंतीस नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना है। चलिए तो हम लोग जानते हैं ना कि इसका जो है कौन हो जाएगा आपका यानी धूम्र स्वामिनी है, यानी इसका आंसर आप लोग का ए प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे। Okay question number thirty eight, Subrata Kumari Chauhan की कविता की केंद्रीय केंद्रीय और प्रमुख प्रेरणा क्या थी? बताइएगा इसका आंसर क्या हो जाएगा। अड़तीस नंबर क्वेश्चन का आप लोग को बताना प्यारे बच्चों इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा। ठीक है थर्टी एट नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आपके समक्ष में। ठीक है तो देखिए इसका आंसर आप लोगों को कमेंट सेक्शन में बताना है, इसका जो आंसर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों। चलिए आगे देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखेंगे, कवित्री सुब्रता कुमारी चौहान यानी स्वयं को यानी असहाय और विवश क्यों कहती थी? यानी कोई क्यों कहती थी? वो पुत्र वियोग के कारण कहते थे, पति वियोग के कारण कहते थे, भाई वियोग के कारण या पिता वियोग के कारण कहते हैं। तो हम लोग जानते हैं ना ये पुत्र वियोग के कारण है और ये बिल्कुल इसका आंसर आपका ये जो है प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन देखेंगे forty number question, Subrata Kumari Chauhan के प्रतिनिधि कविता संग्रह का नाम क्या है? तो देखिए हम लोग जानते हैं सुब्रता कुमारी चौहान के प्रतिनिधि कविता के नाम जो थे यानी मुकुल नाम थे और इसका आंसर प्यारे बच्चों ऑप्शन आप लोग का बिल्कुल भी राइट आंसर हो जाएंगे। फोर्टी वन किस कवि किस कवि ने यानी सिलखड़िया चौका शब्दों का प्रयोग किया गया है? तो हम लोग जानते हैं ये जो है किसने किया था, मुक्तबोध ने किया था, ज्ञानंदपति ने, शमशेर बहादुर सिंह या आपका यानी रघुवीर शाह। तो ये उषा पाठ में जो है किया गया था और किसके द्वारा यानी शमशेर बहादुर सिंह के द्वारा किया गया था। और इसका आंसर आप लोग का प्यारे बच्चों जो है इसका आंसर ए जो है प्यारे बच्चों आप लोग का राइट आंसर हो जाएंगे। ओके चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू देखेंगे, हिंदी के एडिशन किस लेखक को कहा जाता है? हम लोग जानते हैं हिंदी के एडिशन जो है ये किस ओम प्रकाश वाल्मीकि को, बालकृष्ण भट्ट को या मालराज या जय कृष्ण मूर्ति। तो देखिए आप लोग देखेंगे तो आपको कहीं कहीं बालकृष्ण भट्ट ही दिखाएंगे, तो इसका आंसर आप लोग का बालकृष्ण भट्ट जो है प्यारे बच्चों आप लोग का आंसर परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। ओके चलिए आगे देखिएगा 43 आपके स्क्रीन पे, प्यारे नन्हे बेटे को शीर्षक कविता में लोहा किसका प्रतीक है, तो बताइएगा। लोहा आपको बताना है, लोहा जो है नहीं किनका प्रतीक है, ठीक है जी। तो इसका आपको जानते हैं हम लोग प्यारे नन्हे बेटी बेटा बेटे को जो शीर्षक कविता में जो लोहा जो बताया है किसका प्रतीक बताया, तो कर्म का प्रतीक बताया, और इसका आंसर आप लोग का प्यारे बच्चों कर्म जो है बिल्कुल इसका आंसर परफेक्ट होगा, ठीक है जी। 44 देखेंगे आपके स्क्रीन पे, हारजीत कैसी रचना है, देखिए आपको बताना किसके बारे में, हारजीत के बारे में बताना। तो हारजीत जो है किस प्रकार का रचना है, तो देखिएगा आपका यानी महाकाव्य रचना है, गद्य कविता है, या आपका कहानी है, निबंध है। तो चलिए तो इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा, बिल्कुल इसका आंसर आप लोग का परफेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी गद्य कविता है ये, और इसका आंसर आप लोग का प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे। हारजीत के लेखक कौन है कमेंट करके बताइए। नदी की ड्यूब के रचनाकार जो है कौन है, आगे जी है, मुक्तबोध है, दिनकर है या नागार्जुन है। तो बताइए 45 का आंसर क्या हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों बिल्कुल आप लोगों को पता है वो जो है सचिनानंद हीरानंद वत्सन अगे जो है इसका आंसर आप लोग का प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे। जो किसके लेखक है, रोज के लेखक यही है, ठीक है जी। 46 देखेंगे, सूरदास के पद कौन भाव है, देखिए सूरदास के पद में जो है कौन भाव है, हास्य भाव है या श्रृंगार भाव है, वात्सल्य भाव या आपका शौक भाव। तो देखिए ये जो सूरदास के पद में की अगर बात किया जाए ना तो उसमें श्रृंगार भाव भी है और कौन सा यानी वात्सल्य भाव भी है। तो आप लोग बी आंसर भी दे सकते हैं और इसका आंसर सी भी दे सकते हैं, ठीक है जी, क्योंकि दोनों जो है इसमें पाया जाता है, लेकिन यहाँ अलग अलग दे दिया है, ठीक है। क्वेश्चन देखेंगे 47, नामवर सिंह के गुरु कौन थे बताइएगा। देखिए हम लोग जानते हैं नामवर सिंह के गुरु के बारे में बताना है, हजारी प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर नागेंद्र या आपका डॉक्टर राजकुमार वर्मा या आपका रामविलास शर्मा। तो देखिए इसका आंसर आप लोग क्या हो जाएंगे प्यारे बच्चों, 47 का आपको बताना है, ठीक है जी। तो इसका क्या हो जाएगा आपका हजारी प्रसाद द्विवेदी प्यारे बच्चों, इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर हो जाएंगे। ओके चलिए क्वेश्चन देखेंगे 48 आपके स्क्रीन पे, इनमें इनमें से ये ना कराओ भूखे रह लेंगे, ठीक है, इन्हें इस गंदी मतलब गंदी में ना घसीटो, ये कथन जो है किसका है, भाभी का है, बहन का है, भाई का या माँ का। तो ये कथन जो है कौन कहता है, नहीं माँ कहता है, ठीक है जी। तो ये बिल्कुल इसका आंसर आपका माँ जो है राइट आंसर हो जाएंगे। ओके चलिए तो देखिए आप लोग इसका आंसर की को नोट करते चलिए, ठीक है। ये ओरिजिनल पेपर जो आप लोगों को करा रही है ओरिजिनल पेपर आपका, बस आपको कुछ नहीं करना, एक से लेकर पचास तक आंसर की आपको नोट करके लेके चले आना है और वही आपको हूबहू जो है छाप देना है, क्योंकि देखिए इसमें आपको एक सौ क्वेश्चन पूछा है और एक सौ में से आपको पचासी प्रश्न का आंसर देना है, तो आप लोग पचास क्वेश्चन तक ही इसका आंसर की नोट कर लीजिए। तो चलिए क्रिच कहानी किस नाम से जाना जाता है, तो जानते हैं ना हम लोग क्रिच जो है कहानी किस नाम से जाना जाता है, फैंटेसी नाम से जाना जाता है, नई कहानी के नाम से जाने जाते हैं, जादुई यथार्थ। तो ये जो है आपको जादुई यथार्थ ही देखेंगे, ठीक है। चलिए आगे देखिएगा, प्यारे बेटिया से पूछूंगा बतलाओ आसपास कहाँ का लोहा है, ये पंक्ति जो है किस शीर्षक कविता से है, तो बताइएगा इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएंगे, ठीक है। तो ये बिल्कुल अगर इसका आंसर की बात किया जाए प्यारे, प्यारे बच्चों पचास नंबर क्वेश्चन का, तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, प्यारे नन्हे बेटे को, इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे। जितने सारे बच्चे आप लोग प्यारे नन्हे बेटे को बताएं बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन देखेंगे, देखिए आपको अगर नहीं देखना है तो आगे नहीं भी देख सकते, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आपको यहाँ पचास तक ही आपको इसका आंसर की आप लोग नोट कर लेंगे, ठीक है।
क्योंकि आपको तो पचास ही पूछना है और तो बाहर आएगा ही नहीं, सेम टू सेम हूबहू आपका यही पेपर, आपको कहीं भी और दूसरा पेपर दिखेंगे ही नहीं, ठीक है। तो इसको बिल्कुल आप लोग अच्छे से नोट कर लीजिए और पचास तक नोट कर लीजिएगा। और आगे हम लोग आपको थोड़ा सॉल्व करके दिखा देते हैं पंचायती राज में क्या खो गया है। तो हम लोग जानते हैं पंच परमेश्वर खो गया है, तो इसका आंसर आप लोग का पंच परमेश्वर जो है राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। इसमें से आपको जो आसान लगे, मोपासा किस देश के रहने वाले थे, जापान के थे, जर्मनी या फ्रांस या ब्रिटेन के थे। तो देखिए जो आपको आसान लगता है उसको बनाइए, ठीक है जी। यहाँ तो देखिए सबको एकदम आपको बहुत सारे क्वेश्चन आपको दिखते होंगे जो बहुत आसान दिखता होगा, जो आसान दिखता होगा वही आपको बनाना है, ठीक है जी। चलिए दल शब्द शब्द कौन संज्ञा है, तो हम जानते हैं समूहवाचक हो जाएगा आपका, यानी समीपित शब्द में समास समास बताइए, ठीक है। अन्न और जल का द्वंद्व समास होगा, यानी जो आपको सबसे आसान लगता हो, सबसे आसान आपको इसमें से ढूंढ करके मात्र पचास ही बनाना है। ऐसा नहीं कि आपको सीरियल बनाना है, मैंने तो आपको सीरियल से ही करा दिया तो और आप लोग इधर क्या ही देख करके क्या ही आपको बेनिफिट मिलने वाला है इसमें से, क्योंकि यही तो आप लोग का जो मैंने कराया वही आपका, ठीक है जी। देखिए ये सब इतना आसान सब कुछ है। जीव का विशेषण क्या होता है, तो जैविक, बिल्कुल ये सही है। उसका लोक शब्द का विशेषण लौकिक हो जाता है, भारत शब्द का विशेषण भारतीय हो जाता है। यह मैंने आप लोगों को कई बार कराया है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन देखिए आप लोगों को कितना आसान पूछा है। देखिए साकार शब्द का विलोम क्या होता है, निराकार, बिल्कुल सही बात है। नर शब्द का उल्टा क्या होता है, नारी होता है, तो लड्डू वाला प्रश्न है। आर्द्र शब्द का विलोम क्या होता है, आर्द्र का उल्टा शुष्क होता है। रेगुलर जो क्लास में अगर जुड़े होंगे तो ये क्वेश्चन को आप लोग गर्दा उड़ा दिए होंगे, ठीक है। नूतन शब्द का विलोम क्या होता है, पुरातन हो जाएगा, ठीक है जी। चलिए बिल्कुल देखिएगा आपके स्क्रीन पे आप देखिएगा, श्री गणेश का मुहावरा का अर्थ बताइए। देखिए हम लोग जानते हैं श्री गणेश करना मतलब क्या होता है, यानी आरंभ करना होता है, ठीक है जी। क्या करना होता है, आरंभ करना होता है, और इसका आरंभ करना हो जाएगा, ठीक है। सब धन भाई बाईस पसेरी मुहावरा का अर्थ बताइए। अच्छा खा खराब मतलब सबको एक समान समझना, यानी बिल्कुल सब धन बाईस मतलब क्या है, बाईस पसेरी, ठीक है। मुहावरा ये है, इसका मतलब होता है कि अच्छा खराब सबको एक समान समझना, ठीक है। तो ये बिल्कुल इसका हो जाएगा। देखिए कितना इजी सब पूछा है। सिर ऊंचा होना मुहावरे का अर्थ बताइए। सम्मान में वृद्धि होना, तो बिल्कुल सही बात है, ये लड्डू वाला प्रश्न है। पांचों उंगली मतलब पांचों पांचों उंगली घी में होना मुहावरे का अर्थ बताइए। अत्यधिक लाभ होना, यानी इसका आंसर आपका ए राइट आंसर हो जाएंगे। कायर शब्द का उल्टा क्या होता है, देखिए इतना लड्डू वाला शब्द होता है, कायर का उल्टा निडर होता है और इसका आंसर आपका निडर हो जाएगा, ठीक है। हर्ष शब्द का विपरीत शब्द यानी हर्ष मतलब खुशी होता है और इसका उल्टा क्या होगा, परिहास होगा या सभ्य होगा, तो परिहास इसका जो होगा आपका। यानी।